आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे धन्या पंजीरी धन्या पंजीरी क्रस्त जन्मास्तिमी पर बनाई जाती है अर्था जन्मास्तिमी पर आईए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें किंकिन चीज़ों के आउशिकता है 100 ग्राम चीनी का गुरा लेले आप 100 ग्राम और दो बड़े चम्माच घी 4-5 लाइची का पावडर हरी लाइची 10-15 बदाम 10-15 गाजू और थोड़ा किसमेश और 14 ताल मखाने और 1500 ग्राम धन्या पावडर आई अब हम धन्या पंजीर बना सुरू करते हैं सबसे बड़े ग्यास को आउन कर लें उसमें कड़ाई रख लें और कड़ाई को गरम होने दे थोड़ा यह दो बड़े चम्माच हमने घी ले लिए इसमें हम एक बड़ा चम्माच डाल देंगे इसमें और गी को अंका विखलने दे अभी गी हमारा गरम हो चुका है इसमें में ताल मखाने डालेंगे एकटोरा ग्यास को आप इनको सिम रखें और इनको अच्छ तरीक से भूम ले गी में इसको बीज़ी में चलाते रहें मखानों को अच्छी तरीके से भून लें हाँ ध्यान रखें गैस आपकी बिल्कुल कम रहें नहीं तो मखाने हमारे जल जाएंगे हलका इनका कलर चेंज होने दे यह प्रसाद हम हमें इस आजनमास्टमी को बनाते हैं तर्शन भवार के जनम दिन का अब यह मखाने मारे भून चुके हैं अच्छी तरीकी से मखाने को भूनने से 2-3 मिनट लगते हैं को भूनने में अब हमको निकाल लेंगे एक प्लेट में आप देख सकते हैं का कलर चेंज हो चुका है मखानों का मखाने भून चुके हैं अब हमने निकाल लिया है इसी कडाई में आप एक बड़ा चमश और घीन डालें इसमें हमने 1.500 ग्राम धन्या लिया है धन्या बाउडर इसको हम डालेंगे इसमें गैस को आप बिल्कुछ सिम रखें और इसको धीर दरे भून लें इस तरीके से चलाएं इसको दन्या अब अच्छी तरीके से भून लें और गैस को बिल्कुल कम रखें दन्या को तब तब भूने जबता इसमें खुस्बू आ जाए और बीड़ी में इसको चलाते रहें हमें को दन्या और पूंची अच्छी तरीके से थोड़ा सा रखेंज वह अप देख सकते हैं हलका हलका ब्राउन हो गया है इसको बूनने वे हमें 3 मिराट लगें कम से कम, अब हम गैस को बंद कर देंगे, इसी गैस को बंद करने के बाद भी अब इसको चलाते रहें, नई तो यह आपके कड़ाई पे लग आएगा अब हम इसमें पूरा डालेंगे, यह 100 घ्लाम चीनि को बूरा है इसको इसमें डाल देंगे आप करेंगे प्रकाटस दर्चि है अब ऑफ जाने हैं ज़सु पुस्य्टी आप तोड़की लाएं दोरेगे कैसे दोपाटस का लोग। मैं इसको साभूती इसमें डाल दे रही हूँ, आप चाहे तो तोड़के भी डाल सकते हैं, उसको मिक्स करना अच्छी सिसमें अब इसको थोगा थंडा होने दे, जब तक थंडा होता है हम ड्राइफूर काट लेते हैं बदाम ड्राइफूर को इस तरीके से काट लें आप फिर कोई छोड़ा छोड़ा यह बदाम अमने काट लें सही से काजू भी आप काट लें छोड़े छोड़े इस तरीके से और किसमिस भी आप से मिला लें अब थोड़ा थंडा हो चुगा हम इसमें हरी लाइंची पाउडर डालेंगे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें और बदाम काजू किसमिस यह ड्रायए पारी पारी इसको भी आप सब इसमें मिक्स कर दें पसाद में थोड़ा सा बचा दें अच्छी तरीके से इसको मिला लें दन्या की पंजीरी ये बहुत ही स्वाधिश्टी होती है खास वर्पया में इसे किसमें जन्माश्की में मनाते हैं अब बंजीरी हमारी बनकर बिलकुल तयार है इसको हम प्रेट या बाउल में निकाल लेंगे एक बाउल जाएं इस तरीके से चाहता प्रेट में भी निकाल सकते हैं अब धन्या पंजीरी बनकर भी कुल तयार है हमारी इस तरीके सामने इसको बाउल में निकाल लिये हैं अब थोड़ा ड्राइवूर्ट जो उन्हें बचा कर रखे तो इसको डाल देंगे ऐसे इस तरीके से आप इसमें चाहें तो गलसुकी गरी भी डाल सकते हैं यह प्रसाद हमारा बनकर भी कुल तयार है क्रशन दिर्मास्तुमी पर आप भी इसको बनाएं और सब को खिलाएं इसको बनाना बहुत ही आसान होता है और अधिक रेसेपी जानने के लिए आप हमारे चैनल से भी जोड़ सकते हैं आप अपना अलुभव किरन से रेसेपी पर शेयर करना न भूलें